Hello students, welcome to our YouTube channel Let's Discuss. So today we will discuss worksheet number 75. आज हम जो worksheet है वो 75 करेंगे। सब्जेक्ट है English, class 10th, डेट है 28 जनवरी 2022। और ये जो चैप्टर 9 से भोली से लिया गया है, फुटप्रिंट्स विदाउट फीट। सो आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें क्या है, आपको लेटर लिखना है। सपोज करना है that Sulekha has became the principal. जो सुलेखा है, जो भोली हैं, वो प्रिंसिपल बन चुकी हैं किसकी, निराली विलेज स्कूल, ये नाम है इस स्कूल की, वो प्रिंसिपल बन चुकी हैं। और जो विलेज पंचायत है has finally decreed that the empty piece of land beside the school will be used as its playground. और जो पंचायत है उसमें आ, बोला गया कि जो स्कूल के बगल में जो मैदान है खाली, उसको प्लेग्राउंड की तरह इस्तेमाल किया जाएगा। You and Miss Kamini Gupta the physical education teacher. So आप और जो मिस कामिनी गुप्ता है फिज़िकल एजुकेशन इन द, तो इसमें लेटर में ये बोला गया है कि आप कौन हो, आपको खुद को इमेजिन करना है कि आप मिस कामिनी गुप्ता हो, जो कि क्या है, पीटी, जो फिज़िकल एजुकेशन टीचर हैं वो हो आप, ठीक है। और जो प्रिंसिपल हैं, कौन है प्रिंसिपल, सुलेखा। सुलेखा आपको बोलती है कि एक ऑर्डर प्लेस करना है necessary sports equipment such as football, basketball, cricket sets, badminton rackets and hockey sticks. So जो प्रिंसिपल है सुलेखा मैडम, वो आपको बोल रही हैं और आप कौन हो, कामिनी गुप्ता, और क्या हो आप, फिज़िकल एजुकेशन टीचर हो। सो प्रिंसिपल आपको बोल रहे हैं कि आपको ऑर्डर प्लेस करना है कि क्या-क्या हमें इक्विपमेंट्स चाहिए, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट, क्योंकि हम नया प्लेग्राउंड बनाने जा रहे हैं, ठीक है। सो आपको लेटर लिखना है किसको, Delhi sports Daryaganj, placing an order for the same in 125 से 150 वर्ड्स के बीच में आपको लेटर लिखना है दिल्ली स्पोर्ट्स को, ठीक है। सो ये फॉर्मेट दिया हुआ है, ये आपके स्कूल का नाम है, वीर प्रदेश, फिर डेट लिखना है आपको, फिर the sales manager Daryaganj Delhi, subject लिखना है, फिर सैल्यूटेशन, सो रेफरेंस दे रखा है, फिर उसके बाद ये आपको टेबल बनाना है क्या क्या इक्विपमेंट्स चाहिए, जैसे कि यहाँ पे कुछ इक्विपमेंट्स के नाम दिए हुए हैं, football, basketball, cricket, badminton racket, hockey sticks, right. इसके अलावा और आप लिख देना। फिर थैंक यू योर्स ट्रूली, आपका नाम क्या है, मिस कामिनी गुप्ता, राइट। ये आप लास्ट में लिख देना और यहाँ पे लिख देना आप क्या हो, फिजिकल एजुकेशन टीचर। तो चलिए इस लेटर को हम करते हैं पहले आप एड्रेस लिखोगे, फिर डेट लिखना एक लाइन छोड़ के, फिर उसके बाद किसको लेटर लिख रहे हो, sales manager Delhi sports Daryaganj Delhi, right. फिर सब्जेक्ट में you will write supply of sports equipment for school, कि आप स्पोर्ट्स इक्विपमेंट चाहिए आपको स्कूल के लिए। सर मैडम, इसके बाद आपको लिखना है, यहाँ से लेटर शुरू करना है। This is with reference to your quotation, our school wants to place a bulk order for the supply of sports equipments. The list are particular as follow. So आप लिख रहे हो कि आपको स्कूल के लिए बल्क में ऑर्डर चाहिए और लिस्ट क्या क्या है। हॉकी स्टिक्स चाहिए आपको पंद्रह, इधर स्पोर्ट्स आइटम्स लिखने हैं, इधर क्वांटिटी लिखनी है कि कितना चाहिए। टेनिस रैकेट्स पच्चीस चाहिए, टेनिस बॉल पच्चीस चाहिए, बास्केट बॉल्स सिक्स चाहिए, क्रिकेट की जो किट्स हैं वो बीस, स्किपिंग रोप्स जो रस्सा कूदने वाली हैं वो आपको पच्चीस चाहिए, बैडमिंटन किट्स आपको चाहिए पंद्रह, ठीक है। सो ये सेवन चीज़ें हो गई टोटल। फिर नेक्स्ट आप लिखोगे the payment will be made by cheque on receipt of the goods. Kindly ensure that all the items in order are in good condition and reaches by tenth February twenty twenty two. So आपने उनको एक डेडलाइन भी दे दिया है कि दस फरवरी तक पहुंच जाना चाहिए और जो गुड्स हैं, जो सामान आएगा वो गुड कंडीशन में होना चाहिए, ठीक है। If our terms and conditions are acceptable to you, please let us know the mode of payment as well. अगर आपको हमारी जो टर्म्स और कंडीशन अगर आप उनसे एग्री करते हो तो प्लीज़ हमें बताइए और जो मोड ऑफ पेमेंट है उसके बारे में भी जानकारी दीजिए, राइट। फिर नेक्स्ट में आप लिखोगे thank you yours truly miss Kamini Gupta. इधर मिस आ जाएगा, मैंने मिसेज लिख दिया, ठीक है। इधर miss Kamini Gupta physical education teacher PET, ये आप लिख देना। सो ये Worksheet आपकी कंप्लीट हो गई है। अगर आपको अच्छा लगा वीडियो लाइक करिए, कमेंट सेक्शन में बताइए वीडियो कैसा लगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। Okay, thank you.